बच्चों नमस्कार। बच्चों हम कक्षा सातवीं गणित में सर्वांगसमता पढ़ रहे हैं, Congruence पढ़ रहे हैं। बच्चों आज हम पढ़ेंगे भाग दो और भाग दो के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं बिना देर किए भाग दो और भाग दो के कुछ महत्वपूर्ण नियमों व प्रश्नों को। आइए बच्चों देखते हैं त्रिभुजों में सर्वांगसमता की जांच के नियम। एक त्रिभुज के तीनों कोण दूसरे त्रिभुज के तीनों संगत कोण के बराबर होने होने मात्र से ही दोनों त्रिभुज सर्वांगसम नहीं होते बच्चों, बल्कि इनकी संगत भुजाएं भी आपस में बराबर होनी चाहिए। तो चलिए देखते हैं जांच के नियम में पहला नियम। पहला नियम है बच्चों भुजा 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 सर्वांगसमता। चित्र में दिए गए त्रिभुज सर्वांगसम है, अतः किसी त्रिभुज की भुजाएं दूसरे त्रिभुज की संगत भुजाओं के बराबर हो तो वे त्रिभुज सर्वांगसम त्रिभुज कहलाते हैं। सर्वांगसम होने के इस गुण को हम कहेंगे बच्चों भुजा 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 सर्वांगसमता या संक्षेप में भू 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 सर्वांगसमता, एस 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 सर्वांगसमता कहेंगे। हम इसे इस प्रकार लिखेंगे बच्चों, त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है त्रिभुज डी ई एफ के, डी ई एफ के। तो इस तरह से हमने देखा बच्चों भुजा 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 सर्वांगसमता से ये दोनों त्रिभुज क्या है, सर्वांगसम है। अब आइए बच्चों देखते हैं त्रिभुजों में सर्वांगसमता की जांच के दूसरे नियम। आइए बच्चों देखते हैं सर्वांगसमता का दूसरा नियम, भुजा कोण भुजा एस ए एस सर्वांगसमता। दिए गए त्रिभुजों के युग में पहले त्रिभुज की दो भुजाएं और उनके बीच का कोण दूसरे त्रिभुज के संगत दो भुजाओं और एक कोण के बराबर है। दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है। यदि पहले त्रिभुज की दो भुजाएं एवं उनके बीच का कोण दूसरे त्रिभुज के संगत दो भुजाओं एवं उनके बीच के कोण के बराबर हो तो वे दोनों त्रिभुज क्या होंगे बच्चों, सर्वांगसम होंगे। तथा इस सर्वांगसमता को भुजा कोण भुजा सर्वांगसमता या भू को भू सर्वांगसमता कहेंगे। इसे हम इस प्रकार लिखेंगे बच्चों, त्रिभुज A B C, A B C सर्वांगसम होगा त्रिभुज, ध्यान रखेंगे बच्चों ए बी सी अर्थात एक्स वाई जेड, त्रिभुज एक्स वाई जेड के सर्वांगसम होगा। इसको इस प्रकार से हम लिखेंगे। अब आइए बच्चों देखते हैं तीसरा नियम, कोण भुजा कोण, कोण भुजा कोण ए एस ए सर्वांग समता। पहले त्रिभुज की एक भुजा दूसरे त्रिभुज की संगत भुजा के समान हो तथा पहले त्रिभुज के दो कोण दूसरे त्रिभुज के दो संगत कोणों के समान हो तो वे दोनों त्रिभुज क्या होंगे बच्चों, सर्वांगसम होंगे। सर्वांगता के इस गुण को कोण भुजा कोण सर्वांगसमता या को भू को सर्वांगसमता कहते हैं, ए एस ए सर्वांगसमता कहते हैं। अब आइए बच्चों देखते हैं सर्वांगसमता का अगला नियम, समकोण कर्ण भुजा सर्वांगसमता आर एच एस सर्वांगसमता। सर्वांगसमता के तीनों नियम सभी त्रिभुजों पर लागू होते हैं, परंतु यह नियम जो है बच्चों, समकोण कर्ण भुजा नियम समकोण त्रिभुज पर ही लागू होता है। इस बात का हमेशा ध्यान रखेंगे। यदि किसी समकोण त्रिभुज का कर्ण व एक भुजा दूसरे समकोण त्रिभुज के कर्ण व एक भुजा के बराबर हो तो वे दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं। सर्वांगसमता के इस गुण को समकोण कर्ण भुजा सर्वांगसमता आर एच एस सर्वांगसमता कहते हैं। अब आइए बच्चों, इन नियमों के बाद देखते हैं प्रश्न पहला। यदि दी गई आकृति में ए बी बराबर ए डी, कोण बी ए सी बराबर कोण डी ए सी, तो क्या त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम त्रिभुज ए डी सी? यदि हाँ तो क्यों? प्रश्न समझ गए होंगे बच्चों। आइए देखते हैं इसका हल। बच्चों यहाँ प्रश्न में दिया है, दिया है ए बी बराबर ए डी, कोण बी ए सी बराबर कोण डी ए सी तथा कोण ए सी बी बराबर कोण ए सी डी बराबर नब्बे अंश। अर्थात प्रत्येक क्या है बच्चों? समकोण है। नब्बे अंश है मतलब प्रत्येक क्या है? समकोण है। कोण ए डी बी बराबर कोण ए बी डी, अर्थात ये इसलिए हुआ ऐसा बच्चों कि समान भुजाओं के सम, समकोण क्या होते हैं? हमेशा समान होते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम होगा त्रिभुज ए डी सी के। अर्थात ये जो सर्वांगसम हो बच्चों, यहाँ पर लागू हुआ नियम बहु को बहु सर्वांगसमता। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि ये त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है त्रिभुज ए डी सी के। आइए बच्चों देखते हैं अगला प्रश्न। बच्चों अगला प्रश्न है, दी गई आकृति में कोण P बराबर कोण S बराबर नब्बे अंश तथा PQ बराबर एस आर, तो क्या त्रिभुज पी क्यू आर और त्रिभुज एस क्यू आर सर्वांगसम हैं? कारण भी लिखिए। आइए बच्चों देखते हैं इसका हल। बच्चों यहाँ दिया है, दिया है कोण P बराबर कोण S बराबर नब्बे अंश। नब्बे अंश अर्थात यहाँ पर प्रत्येक को हम क्या मानेंगे बच्चों? समकोण मानेंगे। प्रत्येक कैसा है? समकोण है। पी क्यू बराबर हो जाएगा एस आर, तब क्यू आर बराबर क्यू आर। इस क्यू आर और क्यू आर का मतलब है यह उभयनिष्ठ भुजा होगी। क्या होगी बच्चों? उभयनिष्ठ भुजा। उभयनिष्ठ जब भुजा होगी तब हम देखेंगे कि जो त्रिभुज पी क्यू आर है ये सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज एस क्यू आर के। और हमारा प्रश्न क्या था बच्चों कि क्या त्रिभुज P Q R S Q R के सर्वांगसम हैं? कारण बताइए। तो हमने कारण बताया कि एक कोण नब्बे अंश का है, जो एक कोण नब्बे अंश का है, कोण पी कोण एस भी नब्बे अंश का है और भुजा पी क्यू और एस आर बराबर है। तब यहाँ पर नियम लागू होता है, क्योंकि यहाँ पर समकोण है बच्चों, और समकोण है तो नियम कौन सा लागू हुआ सर्वांगसमता का? समकोण कर्ण भुजा सर्वांगसमता, ये नियम यहाँ पर लागू होता है बच्चों। और इस नियम से ये जो त्रिभुज पी क्यू आर है त्रिभुज एस क्यू आर के सर्वांगसम होगी। बच्चों इस प्रश्न के साथ ही हमारा यह भाग भी समाप्त होता है और इस भाग के साथ यह अध्याय भी समाप्त होता है। बच्चों यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। बच्चों फिर मिलेंगे एक नए अध्याय में नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।